हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि अगर किसी पेशेंट को 104 डिग्री फ़ारेनहाइट तक बुखार आ जाए, यानी कि बहुत तेज़ बुखार आ जाए, पूरा शरीर तपने लग जाए और वो पेशेंट डॉक्टर के पास गया है, तो डॉक्टर उस High grade fever को कैसे कम करता है, यानी कि उस तेज़ बुखार को कैसे उतारा जाता है, यही डिस्कस आज की वीडियो में हम करने वाले हैं। तो देखिए, अगर इस तरह का कोई पेशेंट डॉक्टर के पास गया तो उसे दो से तीन प्रोसीजर करके fever को नॉर्मल कंडीशन में लाया जाता है। तो सबसे पहला प्रोसीजर है cold sponzing, यानी कि गीला कपड़ा करके मरीज के पूरे शरीर पर फेरा जाता है, यानी बार बार कपड़े को भिगोना है और मरीज के शरीर पर फेरना है। और ये प्रोसीजर लगभग 10 से ये प्रोसीजर लगभग 10 से 15 मिनट तक किया जाता है। इसके साथ एक बात का ध्यान रखना होता है कि जो पानी आप यूज कर रहे हैं वो पानी एकदम ठंडा बर्फ़ के जैसा नहीं होना चाहिए। आपको गुनगुना पानी यूज करना है ताकि मरीज को ठंड ना लगे। और अगर आप बार बार स्पॉन्ज कर रहे हैं और टेम्परेचर डाउन नहीं हो रहा है तो आप उसमें क्या मिला सकते हैं, अल्कोहल मिला सकते हैं। आप उसमें अल्कोहल भी मिला सकते हैं, क्योंकि अल्कोहल मिलाने से कूलिंग इफेक्ट अच्छा मिलता है और उससे टेम्परेचर बहुत जल्दी नॉर्मल हो जाता है। और अगर और अगर आपके पास में आइस पैक है तो भी आप cold sponzing के लिए यूज में ले सकते हैं। अधिकतर क्लिनिक और हॉस्पिटल्स में आइस पैक यूज करके टेम्परेचर को डाउन किया जाता है। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट प्रोसीजर है इंजेक्टेबल भी किया जाता है। इसको cold sponzing के साथ में भी दिया जाता है और बिना cold sponzing के भी दिया जाता है। तो इसमें यूज किया जाता है पैरासीटामोल इंजेक्शन और पैरासीटामोल इन्फ्यूजन। देखिए, पैरासीटामोल इंजेक्शन 2 एम एल में भी आता है, किसमें 2 एम एल में भी आता है और 3 एम एल में भी आता है। और इसको कब यूज किया जाता है, कैसे यूज किया जाता है, I am use किया जाता है। और जो पैरासीटामोल इन्फ्यूजन है, जो पैरासीटामोल जो इन्फ्यूजन है, हाँ, ये कितने एम एल में आता है, 100 एम एल में आता है। कितने एम एल में, 100 एम एल में आता है। और इसको कैसे यूज किया जाता है, आई we use किया जाता है। और 15 मिनट में इसको पेशेंट को लगाया जाता है, यानी कि 15 मिनट के अंदर ही पेशेंट को ये दे दिया जाता है। अगर पेशेंट को डिहाइड्रेशन हुआ है, अगर पेशेंट को डिहाइड्रेशन हुआ है और अगर बुखार पूरी तरह से उतर गया तो डॉक्टर के द्वारा पेशेंट को क्या लगाया जाता है, D N S five hundred M L लगाया जाता है, जिससे कि पेशेंट की जो वीकनेस है वो भी दूर हो जाती है। और इसी तरह पेशेंट को इंजेक्ट इंजेक्टेबल के द्वारा टेम्परेचर डाउन किया जाता है। अब हम बात करेंगे इसके जो ओरल treatment के बारे में। तो देखिए, जो ओरल treatment है, ओरल treatment में जो पैरासीटामोल है, जो पैरासीटामोल जो 500 मिलीग्राम की जो टैबलेट है उसको दिन में 3 बार दिया जाता है। और पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग पेशेंट की टैबलेट की जो डोज है, पैरासीटामोल टैबलेट की जो डोज है उसको बढ़ा दिया जाता है, यानी कि साढ़े छः सौ तक हम पेशेंट को दे सकते हैं। और कितनी बार दे सकते हैं? दिन में तीन बार, यानी कि टीडीएस इसको दे सकते हैं। और अगर इसके साथ में अगर पेशेंट को डिहाइड्रेशन हुआ है तो पेशेंट को ओआरएस पाउडर भी दिया जाता है। क्या दिया जाता है? ओआरएस पाउडर पाउडर भी दिया जाता है अगर डिहाइड्रेशन हुआ है तो ओरल में। और अगर आप आईवी दे रहे हैं तो आप डीएनएस 500 एमएल भी दे सकते हैं। उसके बाद में मरीज के जो इन्वेस्टिगेशन है वो करवाई जाती है और उसकी रिपोर्ट को देखकर उसकी मेडिसिन स्टार्ट कर दी जाती है। उसकी इन्वेस्टिगेशन देखकर ही एंटीबायोटिक चालू की जाती है कि किस प्रकार की बीमारी है और किस बीमारी में कौन सा एंटीबायोटिक चालू करना है। तो ये ही सब चीज़ें देखकर डॉक्टर पेशेंट की मेडिसिन स्टार्ट करता है। I hope आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि इसी तरह की सारी वीडियो आप तक पहुंचती रहें। और साथ ही वीडियो को लाइक भी करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching my video.